आज हम सीखेंगे दशमलव संख्याएँ और दशांश। हम अक्सर खबरों में सुनते हैं कि पेट्रोल का मूल्य 10 पैसे से बढ़ गया है, जबकि डीजल का 16 पैसे से। अब दिल्ली में पेट्रोल का मूल्य होगा इकहत्तर दशमलव एक दो रुपए और डीजल का मूल्य होगा छियासठ दशमलव तीन पाँच रुपए। इसी तरह क्या आपने दुकान से सामान खरीदने पर प्राप्त हुई रसीद को ध्यान से देखा है? क्या इस पर वस्तुओं का मूल्य सिर्फ़ पूर्ण संख्याओं यानी होल नंबर्स से अंकित किया होता है? आपने ऐसी संख्याओं में एक बिंदु प्रयोग होता हुआ देखा होगा। इसे हम कहते हैं दशमलव बिंदु यानी डेसिमल पॉइंट। दशमलव बिंदु का प्रयोग पूर्ण संख्याओं को भाग से अलग करने के लिए किया जाता है। जैसे यहाँ दशमलव बिंदु के प्रयोग से इकहत्तर रुपए और बारह पैसे अलग किए गए हैं। इसी प्रकार छियासठ रुपए और पैंतीस पैसे अलग किए गए हैं। ऐसी संख्याएँ जिनमें दशमलव बिंदु का प्रयोग होता है, कहलाती हैं। किसी भिन्न की तुल्य भिन्न पता करने के लिए हम उसके अंश और हर को एक ही संख्या से गुणा करते हैं। इसी प्रकार हम किसी दशमलव संख्या को भिन्न के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमें दो दशमलव छह को भिन्न के रूप में व्यक्त करना है। दो दशमलव छह में दो इकाइयाँ हैं और छह दशांश है। मान लीजिए हम एक वर्ग को एक इकाई मानते हैं। इस तरह से दो इकाइयों के लिए हम दो वर्ग लेंगे। इसी के साथ अब यहाँ छह दशांश भी है, इसलिए हम एक और वर्ग को दस बराबर भागों में विभाजित कर इनमें से छह भाग लेंगे। इस वर्ग में अगर हम दो भागों को जोड़कर इनका एक ही भाग बनाते हैं तो हमें कुल पाँच भाग प्राप्त होंगे, जिनमें से तीन भाग छायांकित है। भिन्न के रूप में इसे तीन बटे पाँच से व्यक्त किया जा सकता है। इस प्रकार दो पूर्ण वर्ग और तीन बटे पाँच भिन्न साथ में दो और तीन बटे पाँच के रूप में व्यक्त किए जा सकते हैं। इसलिए दो दशमलव छह को भिन्न के रूप में दो और तीन बटे पाँच से।